दोस्तों Sreeparna Sree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों मुझे बहुत से ऐसे कमेंट आते हैं कि मैडम प्लीज़ बताइए प्यार में हमें धोखा क्यों मिलता है। हम इतना शिद्दत से प्यार करते हैं, इतना दिलो जान से हम अपने पार्टनर को चाहते हैं, फिर भी वो हमें धोखा क्यों देते हैं, धोखे का असली रीज़न क्या है। तो आज मैं आपको तीन ऐसी पॉइंट बताऊंगी जो अगर आप अपने रिलेशन में करते हो तो हंड्रेड परसेंट चांसेस है कि आपके पार्टनर आपको धोखा दे जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर ध्यान से सुनिए और जो भी मैं तीन कारण बता रही हूँ इसको कोशिश कीजिए अपने लव लाइफ में, अपनी रिलेशनशिप में कभी नहीं करने का। अगर करोगे तो आपको धोखा मिलने का चांसेस 99% बढ़ जाएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चैनल में पहली बार हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा लीजिए ताकि ऐसे वीडियोस आपको मिलती रहे। तो दोस्तों धोखे का जो तीन रीज़न है इसको आपको बारीकी से समझना पड़ेगा। पहला जो रीज़न है दोस्तों ये है ज़्यादा केयर करना। सुन के आपको अजीब लग रहा होगा लेकिन मेरी हर पॉइंट Psychology के आधार पे मैं बताती हूँ। देखिए ज़्यादा केयर करने से क्या होता है, आपकी जो पार्टनर होता है ना वो बंधन फील करता है। अगर आप बहुत ज़्यादा केयर करोगे कि खाना खाए हो या नहीं, सोए हो या नहीं, क्या कर रहे हो, हर मिनट मिनट में आप फ़ोन करते हो, उनका मतलब आ, उनके जीना हराम कर देते हो एक हिसाब से, ठीक है। तो इससे वो बोर हो जाते, वो ऊब जाते, वो बंधन फील करते। तो आपको कभी भी इतना ज़्यादा केयर नहीं करना है। अब यहाँ पे एक गलती लोग कर देते हैं, वो एकदम कैजुअल हो जाते हैं रिलेशन के प्रति, वो केयर ही नहीं दिखाते हैं। तो ये भी गलत चीज़ है। अगर आप बिल्कुल भी केयर नहीं दिखाओगे तो वो किस आधार आधार पर आपको प्यार करेंगे। तो आपको केयर भी दिखाना है, लेकिन दोनों जो केयर ज़्यादा करना और केयर बिल्कुल ना करना, ये दोनों में आपको एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा। हद से ज़्यादा कुछ भी चीज़ अच्छा नहीं होता। हद से ज़्यादा कुछ भी चीज़ आप करोगे तो वो आपके रिलेशन के लिए टॉक्सिक बन जाएगा, जहर बन जाएगा। तो आपको हमेशा कोशिश करना है कि अगर केयर भी करना है तो एक लिमिट में करो, एक हद तक करो, ठीक है। हद से ज़्यादा करोगे तो इससे पार्टनर बंधन फील करेगा और इसी कारण से वो धोखा भी दे जाएगा, क्योंकि धीरे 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 वो इरिटेटेड होता जाएगा, ऊब जाएगा रिलेशनशिप से। तो ये बहुत बड़ी एक मेन रीज़न है, इसको हमेशा ध्यान में रखना। नेक्स्ट पॉइंट में आ जाते हैं। तो नेक्स्ट जो धोखा देने का रीज़न है ना, इसको सुन के आप एकदम चौंक जाओगे। यह है दोस्तों ना कहने में अक्षमता। जी हाँ दोस्तों, अगर आप आपके पार्टनर कुछ भी बोलता है और आप कुछ भी करने के लिए राज़ी रहते हो, रेडी रहते हो, जो भी बोलता है आप एकदम हाँ में हाँ मिलाते हो, हाँ करते हो, कर देते हो, तो वो बहुत ही जल्दी आपको धोखा दे जाएगा। आप लिख लो। अब आप पूछ सकते हो ये कैसे हो सकता है, वो जो भी बोल रहे हैं हम वही कर रहे हैं, तो ये तो अच्छी बात है ना, तो इसमें धोखा कहाँ से आ गया। तो दोस्तों इसके लिए आप पहले मेरी एक बात का आंसर दो कि ना हमें कौन नहीं कह सकता। जो हमारे नौकर होते हैं, है ना, उसको हम पैसा दे के रखते हैं तो हम कुछ भी बोले वो करने के लिए मजबूर होते हैं। तो अगर वो ना करे तो हम उसे नौकरी से निकाल देंगे, तो उसको पता है। तो हमारे जो नौकर होते हैं ना, तो वही सब बात में हाँ करते हैं। तो आपको हमेशा ये याद रखना है कि आप उनके पार्टनर हो, ना कि नौकर हो। अगर आप हर बात में हाँ करोगे, उनका हर हुक्म तामील करोगे, तो आप एक नौकर हो जाओगे, आप एक नौकर कहलाओगे, आप उनका पार्टनर नहीं रहोगे। तो इसलिए आपको हर बात में हाँ नहीं करनी है, आपको ना करना भी सीखना होगा। अगर वो कुछ बोल रहा है, आप ना करने की सक्षमता हासिल करो। ऐसा नहीं कि ना बोलने से रिश्ता ही टूट जाएगा। अक्सर लोग ऐसे ही डरते रहते हैं ना कि मैं ना बोल दूंगा या फिर मैं ना बोल दूंगी, पता नहीं क्या हो जाएगा, वो मुझसे नाराज़ हो जाएगा, ये वो फलाना फलाना। तो इस चक्कर में क्या करते हो आप, इस जाल में फंसते जाते हो, फंसते जाते हो। अब वो कुछ भी बोले आप करने के लिए एकदम राज़ी रहते हो, रेडी रहते हो। तो इसी से हो जाते हैं ना, वो सोचते हैं कि आप उनका नौकर हो। अब ये डायरेक्ट नहीं सोचते हैं, इनडायरेक्टली उनके मन में ऐसा ही चलता है। सबकॉन्शियसली वो समझते हैं कि आप में कुछ बात है ही नहीं, आप में कोई भी दम नहीं है, इसलिए आप हमेशा उनकी हुक्म तामील करते हो। इस वजह से वो बहुत ही जल्दी आपसे बोर हो जाएगा या फिर हो जाता है, ठीक है। तो एक बात सोचिए, जब आपके ऊपर से किसी का इंटरेस्ट ही ख़त्म हो जाएगा, आपके ऊपर कोई बोर हो जाएगा, तो वो क्यों ना तीसरे इंसान का खोज करेगा, क्यों ना ढूंढेगा वो तीसरे इंसान को। और इसी कारण से होता है, मैक्सिमम इसी कारण से लोग धोखा दे जाते हैं। तो बहुत से ऐसे मुझे कॉल्स आते हैं, ऐसे मुझे मैसेज कमेंट मिलता है कि मैडम हम अपने तरफ से एकदम अपना हंड्रेड परसेंट नहीं, हम हम अपना टू हंड्रेड परसेंट दिए थे, वो जो भी बोलता था मैं हाँ कर देती थी, या फिर वो जो भी बोलती थी हम हाँ कर देते थे, वो कुछ भी बोले हम कर देते, फिर भी वो मुझे धोखा क्यों दे गया। तो आप लोग नहीं समझ पाते हो, यही रीज़न है, ठीक है, यही रीज़न है। आप लोग जो ये हर बात जो मानते हो ना, कुछ भी बोले आप मान जाते हो, यही रीज़न है धोखा देने का। अब यहाँ पे भी एक बैलेंस की बात है, अगर आप हर बात में ना करोगे तो भी रिलेशनशिप आपका नष्ट हो जाएगा। तो आपको हमेशा एक बैलेंस क्रिएट करके चलना है। अगर वो कुछ भी बोले जा रहे हैं और आप हर बात में ना करोगे तो वो वैसे भी ऊब जाएगा। तो आपको ये चीज़ देखना है कि आपको किस बात पे ना करना है, ये चीज़ आपको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि हाँ इस समय मेरा कोई काम है तो आप जेन्युइनली ना करो कि नहीं मेरे से अभी नहीं होगा, मेरा ये काम है तो मैं बाद में देखता हूँ या फिर मैं बाद में देखती हूँ, ठीक है। लड़का लड़की सबके लिए समान कारगर है ये वीडियो। तो आप आप देखो कि अगर आपका कुछ काम है उस टाइम, तो अपने काम को पीछे रख के वो आप जो दौड़े भागे जाते हो ना उनके लिए, ये सब आपको नहीं करना है। आपको एकदम जेन्युइनली ना करना है कि नहीं मेरा अभी ये काम है, अभी नहीं हो पाएगा, मैं कोशिश करते हुए मैं ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको हर चीज़ में एक बैलेंस क्रिएट करके चलना है। रिलेशनशिप इतना भी आसान नहीं कि आप कुछ भी कर दो और रिलेशनशिप लॉन्ग टाइम तक चलेगा। इसको हर दिन जैसे आप छोटे पौधे लगाते हो रोज़ पानी डालना पड़ता है ना, ऐसे रिलेशनशिप को आपको बहुत ही जतन से पालना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, तो आपको क्या करना है, हर बात में हाँ भी नहीं करनी है, हर बात में ना भी नहीं करनी है। हाँ और ना के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करके आपको चलना पड़ेगा। अब आते हैं दोस्तों तीन नंबर पॉइंट में। तीन नंबर जो धोखे का मैं रीज़न देने वाली हूँ, 95% इसी वजह से धोखा मिलता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये है दोस्तों बोरिंगनेस। और बोरिंगनेस कैसे आता है? एक ही चीज़ अगर आप कंटिन्यूअसली देख रहे हो, एक ही चीज़ देखोगे तो आपको बोर नहीं लगेगा। आप मान लीजिए एक ही चीज़ आप खाए जा रहे हो, आपको मटर पनीर पसंद है, आपको सुबह शाम दोपहर 7 दिन 10 दिन बस मटर पनीर ही दिए जा रहे हैं, तो आप बोर नहीं हो जाओगे, होगे ना? तो कुछ भी जैसे आपको पसंद है, आपको अगर हर टाइम वो चीज़ मिले तो आप बोर हो ही जाओगे। ये इंसान की नेचर है, ये ह्यूमन नेचर है, आपकी नेचर नहीं है, ये सबकी नेचर है। तो यहाँ पे क्या होता है, जैसे एक रिलेशनशिप में आ जाते हो, हर इंसान का एक पैटर्न होता है, ठीक है। तो उसी कारण से उस पैटर्न से जो पार्टनर होते हैं वो बोर हो जाते हैं। तो आपको क्या करनी है, अपनी जो पैटर्न है उसको बीच-बीच में चेंज करते रहना है। 6 महीने या फिर 1 साल बाद बाद आपको, या फिर 3-4 महीने में भी कर सकते हो। आपको अपने अंदर कुछ चेंजेस लाना चाहिए। पर एक चीज़ हमेशा याद रखना, चेंजमेंट का नाम ही लाइफ है, परिवर्तन का नाम ही ज़िंदगी है। तो आप खुद में थोड़ा-थोड़ा चेंजमेंट लाओ, इससे इसमें कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन एक ही चीज़ अगर आप करोगे, मान लीजिए आपको रेड कलर पसंद है, अब, अब आप अगर हमेशा रेड कलर पहनोगे तो सामने वाला भी देख के बोर नहीं हो जाएगा। तो ऐसे आपका कुछ पैटर्न बन गया है कि आपका कुछ फेवरेट चीज़ें हैं, आपका कुछ फेवरेट कलर है, आपका कुछ फेवरेट ड्रेस है, आपका कुछ फेवरेट हेयर स्टाइल्स है, तो आप वही करते ही जा रहे हो, करते ही जा रहे हो, तो इससे सामने वाला ऊब जाते हैं। आपको बस इतना करना है, कभी-कभी अपने हेयर स्टाइल में चेंजेस लाओ, कभी-कभी अपने कपड़े का पैटर्न बदलो, कभी-कभी अपने बात करने का थोड़ा पैटर्न बदलो, कभी-कभी थोड़ा खुद में चेंजेस लाओ। तो इससे क्या होगा, पार्टनर को आप में हर टाइम कुछ नयापन लगेगा। जैसे ही कुछ नयापन लगेगा वो कभी भी तीसरे चीज़ों का तलाश नहीं करेगा, क्योंकि वो आपसे कभी भी बोर नहीं होगा। तो खुद को हमेशा बदलते रहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप गिरगिट की तरह रंग बदलने लगे सुबह, ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ। मैं बता रही हूँ कि एक जो पैटर्न बन जाता है 3-4 महीने तक या फिर 6 महीने तक, 1 साल तक, उसको थोड़ा चेंज कीजिए तो फिर नयापन आएगा, रिलेशनशिप में भी नयापन आएगा, ठीक है। तो ऐसे करके ये जो मैं 3 पॉइंट बताई, इसको हमेशा ध्यान में रख के चलना, फिर देखना आपके पार्टनर को कभी भी धोखा नहीं देंगे। और दोस्तों वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि बाकियों का भी रिलेशन ना टूटे। और ऐसे ही लव टिप्स की वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो SreeparnaSree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा के ऑल ऑप्शन ज़रूर प्रेस कर लेना। और आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो जो अगर आप मुझसे डायरेक्ट बोलना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझे कॉल कर सकते हो। दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।